स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज हम लोग कवर करने वाले हैं political science के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आंसर जो 2021 बोर्ड एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों एक से लेकर 50 तक सारे क्वेश्चन को देखिएगा, इसमें से अगर आप 25 का सही सही आंसर दे देते हैं तो आप जो है यानी 100 में 90 मार्क्स ला सकते हैं। अगर आप जो है 20 दे देते हैं तो 80 मार्क्स के लिए तैयार हैं। अगर आप दोस्तों इसमें से 15 का क्वेश्चन देते हैं तो फिर आपको बहुत ज़्यादा तैयारी करने की ज़रूरत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। क्वेश्चन नंबर एक यहाँ पर स्क्रीन में है, भारत में नई आर्थिक नीति किस वर्ष शुरू की गई थी? तो इसका राइट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा देख लीजिए, चार ऑप्शन है। चार ऑप्शन को देखकर सही जवाब इसका जो हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, तो बी नंबर यानी 1981 में हुई थी भारत में नई आर्थिक नीति की शुरू। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर स्क्रीन पे आई हुई है, क्या कह रहा है, विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुई थी? यहाँ पर ऑप्शन है जनवरी 1955, 1995 या फिर फरवरी 1999 या फिर 2000। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, बी नंबर राइट आंसर यानी जनवरी उन्नीस सौ पंचानबे में हुई थी। किसकी स्थापना, तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना, ठीक है, डब्ल्यू टी ओ का। तो ये आगामी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। और दोस्तों एक ज़रूरी सूचना यानी इम्पोर्टेंट नोटिस कि अगर आप चाहते हैं कि लाइव क्लास पढ़ना तो दोस्तों target T A R G E T target batch एक चैनल है, उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अगर नहीं सर्च में आ रहा है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर दिया हुआ है टारगेट बैच का लिंक, उस लिंक को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, उसी में हम लोग लाइव क्लास पढ़ते हैं। अब देख लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तीन, वैश्वीकरण के कारण विश्व का स्वरूप किस प्रकार का हो गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तीन नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा ए नंबर, यानी वैश्विक गांव का। वैश्विक गांव का जो है क्या है, वैश्वीकरण के कारण विश्व का स्वरूप किस प्रकार हो गया, तो वैश्विक गांव के कारण। ठीक है, अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की ओर, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्या है यहाँ पर, कह रहा है कि वैश्वीकरण की नीति से सबसे अधिक प्रभावित हुए हैं। क्या वैश्वीकरण की नीति से सबसे अधिक प्रभावित हुए हैं, तो कौन प्रभावित हुए हैं? ऑप्शन में है गरीब, पूंजीपति, उद्योगपति या फिर कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ए नंबर, यानी वैश्वीकरण से क्या हुआ है, गरीब जो है सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए हैं। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों अगर आप लोग पीडीएफ नोट्स या फिर प्रैक्टिस सेट के लिए एडमिशन नहीं किए हैं तो इस नंबर पे एडमिशन करते सकते हैं, seven nine zero three two eight eight six eight nine पर, ठीक है। इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं और व्हाट्सएप करके जो है जानकारी ले सकते हैं कि किस तरीके से पीडीएफ लेना है 2021 बोर्ड एग्ज़ाम के लिए। चलिए अब बढ़ते हैं, इसका राइट आंसर देख लेते हैं क्या है कि विश्व व्यापार संगठन के मंत्री बैठक किस वर्ष आयोजित की गई थी? तो स्तरीय बैठक किस वर्ष जो है आयोजित की गई थी? तो इसका राइट आंसर है पाँच नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर, यानी उन्नीस सौ निन्यानबे राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः स्क्रीन पर क्या कह रहा है? कह रहा है कि वर्ल्ड सोशल फोरम की बैठक किस देश में हुई थी? तो छः नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर, यानी ब्राज़ील में हुई थी, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की ओर। तो सात नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि प्रथम विश्व सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो प्रथम विश्व सम्मेलन जो हुआ था वो कहाँ हुआ था? जेनेवा में या वियना में या फिर मॉन्ट्रियल या, या फिर क्योटो में। तो इसका राइट आंसर जो है सात नंबर का ए नंबर यानी जेनेवा में हुआ था। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आठ नंबर क्वेश्चन आ चुकी है, क्या कह रहा है? कह रहा है कि बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आठ नंबर का, तो ए नंबर राइट आंसर यानी कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुके क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है? कह रहा है कि पृथ्वी के चारों ओर जैव सक्रियता का पाल, पतला आवरण क्या कहलाता है? पृथ्वी के चारों ओर जैव सक्रियता का पतला आवरण क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर यानी जैव मंडल कहलाता है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की ओर। तो दस नंबर यहाँ पर देख लीजिए क्या कह रहा है। कह रहा है कि जल प्रदूषण के जिम्मेदार कारण निम्नलिखित में से कौन है? तो यहाँ पर देख लीजिए, थोड़ा सा बड़ा बड़ा यहाँ पर है लिखा हुआ, तो ये सारे देख लीजिए कि कौन सा जो है जिम्मेवार का कारण है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी राइट आंसर यानी डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि पर्यावरण सुरक्षा से संबंधी पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था? पर्यावरण सुरक्षा से संबंधी पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? यानी छत्तीस नंबर, सॉरी ग्यारह नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ बानबे में हुआ था। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सोवियत संघ को राष्ट्र संघ से कब निकाला गया? सोवियत संघ को राष्ट्र संघ से कब निकाला गया? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? बारह नंबर का। तो बारह नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ उनचालीस में निकाला, निकाला गया था। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुके हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह। तो तेरह नंबर क्वेश्चन क्या करेगा कि संयुक्त राष्ट्र के चार्टर को सर्वसम्मति से कब स्वीकार किया गया है? तो दोस्तों तेरह नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ए नंबर राइट आंसर यानी पच्चीस जून उन्नीस सौ पैंतालीस को, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो प्रश्न नंबर यहाँ पर आ चुकी है, यह क्वेश्चन पूछा गया है 2019 में।
संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? चौदह नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी चौबीस अक्टूबर 1945 राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चलिए तो यहाँ पर देख लीजिए अगला प्रश्न आ चुकी है, पंद्रह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है? कह रहा है कि नेपाल प्रारंभ में नेपाल किस प्रकार का राष्ट्र है? तो नेपाल किस प्रकार का राष्ट्र है यहाँ पर देख लीजिए, पंद्रह नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी डी नंबर हिंदू राष्ट्र है। नेपाल क्या है? हिंदू राष्ट्र है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न नंबर सोलह। तो सोलह नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है? कह रहा है कि श्रीलंका ब्रिटिश औपनिवेशिक से कब स्वतंत्र तो हुआ? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? श्रीलंका ब्रिटिश औपनिवेशिक से कब स्वतंत्रता हुआ? तो राइट आंसर की बात करें तो सोलह नंबर का C number, A number right answer यानी 1948 राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते अगले प्रश्न की ओर, तो यहाँ पर आज सत्रह नंबर प्रश्न है। तो सत्रह नंबर प्रश्न यहाँ पर क्या आ, क्या कह रहा है? कह रहा है कि liberation tigers of Tamil इल्म्स लिट्स लिटले लिट्टे श्रीलंका की किस प्रकार के संगठन है? तो सत्रह नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? सत्रह नंबर का सी नंबर राइट आंसर यानी उग्र राष्ट्र तमिल संगठन राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर। तो अठारह नंबर स्क्रीन पर आ चुकी है। क्या कह रहा है? कह रहा है कि आज़ादी के बाद बांग्लादेश में किस प्रकार की शासन व्यवस्था स्थापित हुई? तो आज़ादी के बाद बांग्लादेश में किस प्रकार की शासन व्यवस्था स्थापित हुई? तो अठारह नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर यानी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक तथा समाजवादी शासन। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखेंगे हम लोग उन्नीस, ये भी 2019 में पूछा गया है। क्या है? एमनेस्टी इंटरनेशनल का संबंध किससे है? तो उन्नीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ए नंबर यानी मानव अधिकारों की रक्षा से। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस। बीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो बीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर यानी न्यूयॉर्क में है। राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो प्रश्न नंबर इक्कीस नंबर क्या कह रहा है? कह रहा है कि सुरक्षा परिषद में सदस्यों की संख्या कितनी है? सुरक्षा परिषद में सदस्यों की संख्या कितनी है? तो इक्कीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी पंद्रह है। ठीक है, पंद्रह। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर बाईस। बाईस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय न्याय, में न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? तो बाईस नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी पंद्रह होती है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो पंद्रह नंबर सॉरी ये हम लोग 22 नंबर को पढ़े, अब यहाँ पर 23 नंबर को देखते हैं, ठीक है। तो 23 नंबर स्क्रीन पर क्या कह रहा है, कह रहा है कि राष्ट्र संघ की स्थापना के लिए बनाई गई समिति का अध्यक्ष किसने बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर तेईस नंबर का है बी नंबर यानी अमेरिकी राष्ट्रपति विल्सन को, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर चौबीस नंबर प्रश्न आ चुके स्क्रीन पर, क्या करेगा कि सुरक्षा परिषद में मतदान प्रक्रिया का विचार विमर्श किस सम्मेलन का मुख्य विषय रहा? तो चौबीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर यानी याल्टा सम्मेलन राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। पच्चीस नंबर प्रश्न क्या करेगा कि संयुक्त राष्ट्र के अंगों की संख्या कितनी है? संयुक्त राष्ट्र के अंगों की संख्या कितनी है? तो पच्चीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो डी नंबर राइट आंसर यानी आठ। कितनी अंग है? तो आठ अंग है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो ये क्वेश्चन जो है 2018 में पूछा गया है। अठारहवां सार्क सम्मेलन कहाँ हुआ था? अठारहवां सार्क सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी अट्ठारह नंबर का राइट, तो पच्चीस के बाद जो है, सॉरी अठारह नंबर नहीं है, ये है छब्बीस नंबर। तो छब्बीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर यानी काठमांडू में है, ठीक है। अठारहवां सार्क सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था काठमांडू में हुआ था। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुकी है छब्बीस सत्ताईस नंबर क्वेश्चन। क्या कह रहा है? कह रहा है कि कह रहा है कि भारतीय शांति सेना श्रीलंका कब गई थी? तो भारतीय शांति सेना श्रीलंका कब गई थी? तो इसका राइट आंसर क्या है, सी नंबर यानी उन्नीस सौ सतासी में गई थी। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की ओर। तो अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पर, कारगिल युद्ध कब हुआ था? तो कारगिल युद्ध कब हुआ था यहाँ पर 2020 में पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों ए नंबर यानी उन्नीस सौ निन्यानबे में हुआ था। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उनतीस नंबर प्रश्न यहाँ पर आ चुकी है स्क्रीन पर। क्या कह रहा है उनतीस नंबर, कह रहा है कि पाक अधिकृत कश्मीर पोक की राजधानी कहाँ है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी पाक यानी अधिकृत कश्मीर, ठीक है, यानी आधा कश्मीर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उनतीस नंबर का ए नंबर हो जाएगा यानी मुजफ्फराबाद, ठीक है, मुजफ्फराबाद राइट आंसर उनतीस नंबर का ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, तीस नंबर क्वेश्चन की ओर। तो आ चुके हैं, ये भी क्वेश्चन 2019 में पूछा गया है, तीस नंबर है। क्या है कि दक्षेश सार्क यानी सार्क कहा जाता है इसको, दक्षेश की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों, यानी तीस नंबर का बी नंबर राइट आंसर यानी उन्नीस सौ पचासी में हुई थी। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस की ओर। तो इकतीस नंबर क्वेश्चन आ चुकी है स्क्रीन पर। क्या कह रहा है? कह रहा है कि दक्षेश की स्थापना कितने देशों के सहयोग से किया गया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इकतीस नंबर का ए नंबर राइट आंसर सात देशों से किया गया। अब बढ़ते हैं पर क्वेश्चन नंबर बत्तीस की ओर। तो बत्तीस नंबर क्वेश्चन आ चुके स्क्रीन पर।
क्या कह रहा है? दक्षेस का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? ये 2020 में पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? यानी बत्तीस नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, ढाका में किया गया था। ठीक है, ढाका। दक्षेस का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ये ढाका में किया गया था। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस की ओर। चलिए तो तैंतीस नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुकी है दोस्तों, यहाँ पर देख लेते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है कि दक्षेस का मूल आधार है। दक्षेस का मूल आधार क्या है? तो इसका राइट आंसर तैंतीस नंबर का क्या जो बी नंबर नहीं, सदस्यों, सदस्य देशों के बीच परस्पर विश्वास एवं शांति एवं द्वारा, शांति के द्वारा क्षेत्रीय सहयोग पर बल देना, यानी शांति बनाए रखना, ये जो है क्या मूल आधार है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुके दोस्तों चौंतीस, सिख विरोधी दंगे कब हुए? सिख विरोधी दंगे कब हुए? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इन चौंतीस नंबर का बी नंबर राइट आंसर उन्नीस सौ चौरासी राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर पैंतीस। पैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि राजीव गांधी लोंगेवाल समझौता कब हुआ था? तो राजीव गांधी लोंगेवाल समझौता जो है कब हुआ था? तो पैंतीस नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ पचासी में हुई थी। अब बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छत्तीस स्क्रीन में है, क्या कह रहा है कि नागालैंड राज्य कब बना? तो नागालैंड राज्य जो बना था वो कब बना था? इसका राइट आंसर क्या है? ए नंबर, यानी 1960। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या कह रहा है? मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा कब राज्य बना? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? सैंतीस नंबर का बी नंबर राइट आंसर, यानी उन्नीस सौ बहत्तर राइट हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर अड़तीस। अड़तीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि प्रारंभ में भारत में क्षेत्रीय अक्षांशों, अक्षांशों का उभार किस रूप में हुआ? तो इसका अड़तीस नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ए नंबर राइट आंसर, यानी भाषाई राज्य बनने के मांग के रूप में। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, उनचास नंबर। तो आज उनचास नंबर क्वेश्चन क्या करेगा कि आज़ाद कश्मीर क्या है? तो आज़ाद कश्मीर क्या है? तो उनचास नंबर का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी कश्मीर का वह भूमि जिस पर पाकिस्तान का कब्जा है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चलिए प्रश्न नंबर चालीस, चालीस नंबर क्या है? सात बहनों का राज्य का अर्थ है। सात बहनों का राज्य का अर्थ क्या है? तो चालीस नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ए नंबर, यानी पूर्वोत्तर के सात राज्य, पूर्वोत्तर के सात राज्य राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर इकतालीस। इकतालीस नंबर क्वेश्चन क्या करें? सूचना का अधिकार किस वर्ष अधि अधिनियमित हुआ? सूचना का अधिकार किस वर्ष अधिनियमित हुआ? ये दो हज़ार बीस में पूछा गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? इकतालीस नंबर का बी नंबर, यानी 2005। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
प्रश्न नंबर बयालीस नंबर क्या कह रहा है? कह रहा है कि 1975 में राष्ट्रव्यापी संग्रह का नेतृत्व किसने किया? ये 2012-13 में पूछा गया, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों बयालीस नंबर का यानी ए नंबर हो जाएगा, जयप्रकाश नारायण राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है? कह रहा है कि संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया? ये क्वेश्चन देखिए कितना बार पूछा गया है, 2012, 19 और ये 20 में पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तैंतालीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर यानी जयप्रकाश नारायण, इसका भी राइट आंसर होगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चलिए तो आ चुकी है प्रश्न नंबर 20। क्या कह रहा है कि 20 सूत्री कार्यक्रम किस प्रधानमंत्री से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? चौवालीस नंबर का, तो बी नंबर राइट आंसर यानी इंदिरा गांधी राइट आंसर हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन जो 2019 और 12 में पूछा गया। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर 45 क्या है कि भारत में बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ? ये भी 2020 में पूछा गया, तो इसका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ छिहत्तर राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं छियालीस नंबर क्वेश्चन। छियालीस नंबर क्या कह रहा है? कह रहा है कि गुजरात आंदोलन कब हुआ था? तो गुजरात आंदोलन कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर छब्बीस, छियालीस नंबर का ए नंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को हुआ था। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर सैंतालीस, बिहार आंदोलन कब हुआ था? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ए नंबर यानी उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ था। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर आ चुकी है अड़तालीस नंबर प्रश्न, क्या करें कि बिहार आंदोलन को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर यानी अड़तालीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बी नंबर यानी छात्र आंदोलन के नाम से जाना जाता है। अब बढ़ते हैं उनपचास नंबर, यहाँ पर क्या करें उनपचास नंबर कह रहा है कि बिहार आंदोलन के मुख्य सक्रिय नेता कौन थे जिसके नेतृत्व में आंदोलन आगे बढ़ा? तो उनपचास नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो सी नंबर यानी जयप्रकाश नारायण। अब बढ़ते हैं अंतिम क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन को देख लीजिए क्या कह रहा है। कह रहा है कि जयप्रकाश नारायण बिहार आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए छात्रों के सामने कौन सा शर्त रखा था? तो इसका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी क्या है कि आंदोलन अहिंसक होना चाहिए, यानी हिंसक नहीं होना चाहिए, अहिंसक होना चाहिए। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, और अगर अगला विषय यानी किस सब्जेक्ट के, अ, किस सब्जेक्ट का चाहते हैं तो दोस्तों आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। अगर आप लोग अभी तक जो एडमिशन नहीं किए पीडीएफ नोट्स और रिवीजन टेस्ट के लिए, तो दोस्तों seven nine zero three two eight eight six eight nine पर कॉल करके या फिर व्हाट्सएप करके कांटेक्ट कर सकते हैं और पीडीएफ ले सकते हैं। तो आज का वीडियो इतना ही तक, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो पर।